नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारतीय Cricket टीम के कप्तान Rohit Sharma की जीवन यात्रा के बारे में। उनकी बचपन से लेकर Cricket के शीर्ष तक की इस अद्भुत कहानी को जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। Rohit Sharma का जन्म 30 अप्रैल उन्नीस को नागपुर, महाराष्ट्र में हुआ। उनका परिवार मध्यम वर्गीय था और उन्हें बचपन से ही Cricket का शौक था। उनके पिता गुरुनाथ शर्मा एक परिवहन कंपनी में काम करते थे, जबकि उनकी मां पूर्णिमा शर्मा गृहिणी थीं। रोहित का शुरुआती जीवन संघर्षमय था, लेकिन उनका Cricket के प्रति समर्पण अविश्वसनीय था। जा रोहित ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा मुंबई के स्वामी विवेकानंद इंटरनेशनल स्कूल से पूरी की। यहीं पर उनके चाचा ने उनकी प्रतिभा को पहचाना और उन्हें Cricket में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया। शुरुआती Cricket करियर रा रोहित ने Cricket की शुरुआती ट्रेनिंग मुंबई में ही की। उन्होंने 11 साल की उम्र में Cricket खेलना शुरू किया और जल्द ही उनकी प्रतिभा ने कोचों और चयनकर्ताओं का ध्यान खींचा। 2006 में उन्होंने अंडर 19 विश्व कप में भारत का प्रतिनिधित्व किया और अपनी बल्लेबाजी से सबको प्रभावित किया। इसी प्रदर्शन के दम पर उन्हें 2007 में भारतीय टीम में शामिल किया गया। अंतर्राष्ट्रीय डेब्यू और संघर्ष। जात रोहित ने 2007 में आयरलैंड के खिलाफ वनडे मैच में डेब्यू किया, लेकिन शुरुआत में वह टीम में अपनी जगह पक्की करने में सफल नहीं हो पाए। हालाँकि उन्होंने 2007 के टी ट्वेंटी विश्व कप में महत्वपूर्ण योगदान दिया, जहाँ भारत ने खिताब जीता। च शुरुआती करियर में उनकी अस्थिरता और चोटों के कारण उन्हें कई बार टीम से बाहर होना पड़ा, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और लगातार अपने खेल पर काम करते रहे। Cricket करियर में उभरता सितारा। 2013 में रोहित का करियर नई ऊंचाइयों पर पहुँचा जब उन्हें भारत की वनडे टीम का ओपनिंग बल्लेबाज बनाया गया। उन्होंने श्रीलंका के खिलाफ अपने वनडे करियर का पहला दोहरा शतक लगाया और उसके बाद पीछे मुड़कर नहीं देखा। जे रोहित ने 2014 में एक और दोहरा शतक लगाया और फिर 2017 में श्रीलंका के खिलाफ तीसरा दोहरा शतक बनाकर इतिहास रच दिया। आज वह एकमात्र खिलाड़ी हैं जिन्होंने वनडे में तीन दोहरे शतक लगाए हैं। IPL और Mumbai Indians. चार Rohit Sharma की IPL यात्रा भी बेहद सफल रही है। वह 2011 में Mumbai Indians में शामिल हुए और 2013 में टीम के कप्तान बने। उनके नेतृत्व में Mumbai Indians ने पाँच बार IPL खिताब जीते, जो किसी भी अन्य टीम से अधिक है। छह IPL में उनके प्रदर्शन ने उन्हें न केवल एक शानदार बल्लेबाज बल्कि एक कुशल कप्तान के रूप में भी स्थापित किया। कप्तानी और नए रिकॉर्ड है तो 2021 में रोहित को भारतीय टी ट्वेंटी और वनडे टीम का नियमित कप्तान नियुक्त किया गया। उन्होंने अपनी कप्तानी में भारतीय टीम को कई महत्वपूर्ण सीरीज में जीत दिलाई।
उनकी कप्तानी में भारत ने 2022 के एशिया कप में जीत दर्ज की। रोहित का शांत और धैर्यशील स्वभाव उन्हें एक आदर्श कप्तान बनाता है। जहां Rohit Sharma की यह यात्रा संघर्ष, मेहनत और धैर्य की कहानी है। वह न केवल एक महान बल्लेबाज हैं, बल्कि एक अद्भुत कप्तान और इंसान भी हैं। उनकी कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि कठिनाइयों के बावजूद अपने सपनों का पीछा करते रहना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और कमेंट्स में बताएं कि आप Rohit Sharma की इस यात्रा के बारे में क्या सोचते हैं। धन्यवाद।